जय हिंद दोस्तों, मैं जितेंद्र कुमार आप सबों का अपने YouTube channel Eklavya Gyan Vatika पर स्वागत करता हूं। चलिए आज हम लोग इस मानव जनन का जो एक नया टॉपिक है, जो पार्ट आठ है, ये आठवां वीडियो है, हाइमेन मेम्ब्रेन के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसे हिंदी में योनिच्छद कहते हैं, लेकिन साधारणतः इसको हाइमेन के नाम से ही जाना जाता है। हाइमेन, ये देखिए एक्चुअली हाइमेन नाम की एक साइंटिस्ट थी, लेडी साइंटिस्ट थी, जिन्होंने इस इसका खोज किया था, इसी के नाम पर ये हाइमेन मेम्ब्रेन पड़ा है नाम। अब ये क्या होता है, इसके बारे में क्या मिथ्या है, कौन सी गलतफहमी है, अक्सर लड़कों के मन में ऐसी कौन सी गलतफहमी मन में रहता है हाइमेन मेम्ब्रेन को लेकर, चलिए उन सब बातों के बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले देखिए कि हाइमेन मेम्ब्रेन है क्या। <clears throat> तो ये हाइमेन मेम्ब्रेन जो है, जैसे यहाँ पे हम वेजाइना का चित्र बनाए हैं, ये वेजाइना है मानव के योनि का, मतलब मानव में स्त्री होती है, मेल और फीमेल, तो फीमेल के अंदर ये योनि है। तो यहाँ पे हम डायग्राम बनाए, फिर से चलिए एक डायग्राम को ड्रॉ करते हैं। ये देखिए क्या है, योनि है, वेजाइना है, जिसको योनि कहते हैं। तो इस योनि के अंदर दो छिद्र होता है, एक योनि में कितना छिद्र होगा, दो छिद्र होगा। तो ये होता है, एक ओपनिंग होता है जिसको वेजाइनल ओपनिंग कहते हैं। इसका मुंह डायरेक्ट गर्भाशय से जुड़ा होता है। ये जो वेजाइनल ओपनिंग है, इसका मुंह अंदर में गर्भाशय से जुड़ा होता है। इसके ऊपर एक गोलाकार छेद होता है जिसका मुंह यूरिनरी ब्लैडर मतलब मूत्राशय से जुड़ा होता है। इसका मतलब है कि एक छेद होकर, इस छेद होकर क्या होगा, मूत्र बाहर निकलेगा। इससे क्या होगा, मूत्र बाहर निकलेगा, है ना। तो स्त्री के शरीर से, फीमेल के शरीर से मूत्र बाहर किस छिद्र से निकलेगा, जो ऊपर का छेद है जिसका नाम है ब्लैडर ओपनिंग या मूत्र द्वार, इससे बाहर निकलेगा। और ये जो नीचे का छेद है जिसका नाम है वेजाइनल ओपनिंग, इसको योनि द्वार भी कहते हैं। इसका काम है, दो काम है। पहला नंबर तो पेनिस इसमें प्रवेश करेगा संभोग के दौरान, मैथुन के दौरान जब व्यक्ति मेल फीमेल आपस में सेक्स करता है तो मेल का पेनिस इसी छिद्र में प्रवेश करेगा, जिसको कहते हैं वेजाइनल ओपनिंग। तो पहला तो काम हुआ कि पेनिस को रिसीव करना, मतलब पेनिस का एंट्री गेट, एंट्री द्वार है। और दूसरा होता है कि चाइल्ड बर्थ, जब शिशु का निर्माण हो जाएगा, चूंकि गर्भाशय से इसका द्वार जुड़ा हुआ है, इसके अंदर में क्या है, गर्भाशय का ये मुंह है, तो फिर बच्चा का जब जन्म होगा इसी छिद्र होकर होगा, तो इसको कहते हैं योनि द्वार। अब देखिए ये क्या है, हाइमेन मेम्ब्रेन क्या है, और इसके ऊपर जो होता है ये छोटा सा ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर, जैसे ये जो हाथ का जो ये छोटी उंगली है, इसी के तरह एक छोटा सा फिंगर लाइक स्ट्रक्चर है, उंगली नुमा संरचना है, जिसको कहते हैं क्लाइटोरिस, इसको हिंदी में भगसेफ कहते हैं। एक्चुअली देखिए पहले क्या था कि जब हम लोग मानव का उद्विकास पढ़ेंगे या जैसे इस दुनिया में जीव का कैसे कैसे विकास हुआ, तो शुरू में मेल और फीमेल एक ही बॉडी में था। मानव हो या कोई भी जीव हो तो शुरू शुरू में एक ही शरीर में नर और मादा दोनों था, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि नर का शरीर अलग हो गया, मादा का शरीर अलग हो गया। तो कुछ ऐसे भी अंग हैं जो पुरुष का अंग मादा के शरीर में है, मादा का अंग पुरुष के शरीर में है। जैसे हम लोग देख लें पुरुष में निप्पल, तो पुरुष में निप्पल क्यों है? अवशेषी अंग के रूप में है पुरुष में निप्पल। पुरुष में तो अब अपने बच्चे को दूध पिलाना तो है नहीं, फिर भी प्रकृति ने ये निप्पल दे के ऐसा क्रूर मजाक क्यों किया? तो इसका कुछ अर्थ है। इसका मतलब है कि एक समय ऐसा था जो पुरुष और स्त्री एक ही शरीर में था, उस समय ये निप्पल था, ये जो स्तन ग्रंथि है उस समय था। और अभी क्या है कि मादा में, मतलब स्त्री में स्तन ग्रंथि सक्रिय है, एक्टिव है, जहाँ मादा अपने बच्चे को दूध पिलाती है, लेकिन पुरुष तो दूध नहीं पिलाता है, फिर भी अवशेषी अंग के रूप में पुरुष में स्तन ग्रंथि है। उसी ढंग से देखिए यहाँ पर है क्लाइटोरिस। तो ये क्लाइटोरिस जो है ये पेनिस के समान है, इसमें भी कड़ापन आता है। जब महिला, जब स्त्री या जब लड़की फीमेल एक्साइटमेंट की अवस्था में रहती है, जब उसमें उत्तेजना होता है, जब उसमें कामुक विचार आता है, जब वो सेक्सुअली पूरी तरह से एक्साइट हो जाती है, काम वासना में लिप्त लिप्त हो जाती है, तो उस समय क्या होता है, ये क्लाई क्लाइटोरिस जो होता है इसमें कड़ापन आता है। जिस ढंग से पुरुष के लिंग में कड़ापन आता है, जिस ढंग से पुरुष का जो पेनिस होता है उसमें इरेक्शन आता है, उसी ढंग से ये भी इरेक्ट होता है, ठीक है। और ये बहुत ही सेंसिटिव ऑर्गन है, ठीक है। तो ये क्या है, क्लाइटोरिस है। तो चलिए इसके बारे में हम लोग डिटेल से देखेंगे आगे, जो फीमेल रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में अध्ययन करेंगे तो एक एक पार्ट को डिटेल से देखेंगे। यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं कि चूंकि फीमेल का जो वेजाइना है इसमें दो छिद्र हैं, एक है मूत्र, इससे ऊपर का जो छिद्र है जिसको यूरिनरी ब्लेडर ओपनिंग या मूत्र द्वार कहते हैं, इस होकर मूत्र बाहर निकलेगा, और नीचे का जो छिद्र है इस छिद्र से क्या होगा, इसको योनि द्वार कहते हैं। इस होकर इस ये तो पहले होगा जो शिशन को रिसीव करेगा, पेनिस इसमें इंटर करेगा, और दूसरा होगा शिशु का शिशु का शिशु जन्म लेगा इसी छेद से। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि ये जो छेद है, ये जो छिद्र है, इस छिद्र को थोड़ा सा हम बड़ा बनाते हैं। अब देखिए इसमें क्या है कि झिल्ली जैसा, जैसे मकड़ी का जाल होता है ना, मकड़ी का जाल कैसे रहता है, उसी ढंग से एक झिल्ली नुमा संरचना है। अब ये देखिए एकदम झिल्ली जैसा संरचना है चारों साइड से, और हल्का सा खुला हुआ है, ठीक है, जैसे मकड़ी के जाल के तरह ढके हुए हैं इसको।
इसी झिल्ली को कहते हैं, इसी मेम्ब्रेन, झिल्ली मतलब मेम्ब्रेन इंग्लिश में कहते हैं, इसी को कहते हैं योनिच्छद या हाइमेन membrane. तो यहाँ पे हमने परिभाषा के रूप में लिखा है कि योनिच्छद एक पतली झिल्ली है, एक थीन एकदम पतली झिल्ली है जो वेजाइना के ओपनिंग को, द्वार को आंशिक रूप से ढकता है। आंशिक रूप से, पूरी तरह से कंप्लीट नहीं ढकता है बल्कि थोड़ा सा ढकता है, ठीक है। अब देखिए, चूंकि ये हाइमेन नाम की महिला वैज्ञानिक खोज की थी इसलिए इसका नाम हाइमेन membrane पड़ा। अब देखिए होता क्या है कि अब सोचिए कि ये तो झिल्ली है, जैसे मान लीजिए कि कोई अंदर में एक गुफा है, सोचिए कि ये पहाड़ का गुफा है और यहाँ पे मकड़ी का जाल पूरा लगा दिया, मकड़ी का जाल लगा दिया, ये सोचिए कि ये गुफा है, इस उदाहरण से समझिए, और यहाँ पे मकड़ी का जाल है। अब इधर से कोई व्यक्ति प्रवेश करेगा तो स्वाभाविक है पहले जाल को तोड़ेगा तभी तो गुफा में जाएगा, और अगर जाल नहीं टूटेगा तो क्या इस गुफा में जाएगा? नहीं जाएगा। उसी ढंग से ये छिद्र में अगर पेनिस घुसा, पेनिस जब इसमें प्रवेश करेगा तो ये झिल्ली टूट जाएगा। तो इसका मतलब है पहला बार जब संभोग होता है, जब पहला बार स्त्री और पुरुष आपस में सेक्स क्रिया करते हैं, सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं या सहवास करते हैं, मैथुन करते हैं, जो कह लीजिए, इसका बहुत सारा नाम है, इसलिए यहाँ पे हमने नाम लिखा है प्रथम बार मैथुन भी कहते हैं, सहवास भी कहते हैं, इंग्लिश में इसको क्वाइटस भी कहते हैं या इंटरकोर्स भी कहते हैं। देखिए इंटरकोर्स बहुत आसान है इसको याद रखने के लिए, बहुत आसान। देखिए इसको कैसे याद रखिएगा, इंटर, जैसे मैट्रिक के बाद कौन कोर्स करते हैं, तो inter, I N T R, inter, और फिर उसमें कोर्स साइंस आर्ट कॉमर्स कोई भी कोर्स कीजिएगा तो इसमें लिखिएगा course, C O U R S E, course. याद हो गया इंटर कोर्स का spelling, I N T R inter, C O U R S E course, दोनों को मिला दिए तो इंटर कोर्स हो गया। तो इंटर कोर्स का मतलब क्या होता है, सहवास या मैथुन या जो सेक्स क्रिया जो होता है पुरुष और स्त्री के बीच में शारीरिक संबंध होता है, उसी को इंटर कोर्स बोला जाता है। तो बहुत आसान है याद करना। और इसका दूसरा अर्थ जो इंग्लिश वर्ड है वो होता है क्वाइटस, ठीक है। तो पहला बार जब पेनिस इसमें इंटर करेगा तो उस समय वो टूट जाएगा। जैसे कि यहाँ पर बोले कि ये एक आदमी है जो इस गुफा में घुसना चाहता है और गेट पर मकड़ी का जाल है, तो जब ही इंटर करेगा तो घुस ये क्या होगा, टूट जाएगा। पहली बात है। अब देखिए लड़कों के मन में ऐसी गलतफहमी है, बहुत सारी गलतफहमी है। वो क्या सोचता है कि सपोज कीजिए किसी लड़के की नई नई शादी हुई है, अब वो जब अपनी वाइफ के साथ शारीरिक संबंध बनाता है, अगर उस समय आ, ये हाइमन मेम्ब्रेन नहीं ब्रेक हुआ, नहीं टूटा, या टूटने का तो सिग्नल क्या है कि अगर टूटा तो स्वाभाविक है कि ब्लीडिंग होगा, मतलब खून बाहर निकलेगा। तो अगर नहीं टूटा तो उसे लगता है कि ये जो मेरी वाइफ है ये किसी और के साथ पहले शारीरिक संबंध बन चुका है, ऐसी मन में गलतफहमी है। ऐसा हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ऐसा हंड्रेड परसेंट हम नहीं कह सकते। हाँ, पहली बार जब शारीरिक संबंध बनेगा तो हाइमेन मेम्ब्रेन टूटेगा, ये बात स्वाभाविक सी बात है। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारा ऐसा कारण है जिसके कारण हाइमेन मेम्ब्रेन टूट जाता है। ये जो पतली झिल्ली है ये टूट जाती है। क्योंकि ये पतली झिल्ली, अब सोचिए कि यहाँ पे हम आदमी को हटा दें, ये मकड़ी का जाल है। अब सोचिए कि यहाँ पे हवा का तेज झोंका आया, हवा का तेज झोंका आया, तो क्या ये जाल टूटेगा कि नहीं? मकड़ी का जाल ही तो है, कोई प्लास्टर करके सीमेंटेड दीवार तो है नहीं। तो इसी ढंग से ये पतली झिल्ली है, तो ये अक्सर साइकिल चलाने से या खेल कूद, खेल कूद जैसे हाई जंप है, लॉन्ग जंप है, कबड्डी है, जिसमें लड़की लोग क्या होता है कि तेज़ भाग दौड़ करती है, इसके कारण भी ये जो पतली छिद्र, जो छिद्र युक्त झिल्ली है वो टूट जाती है। या तेज़ी से सीढ़ी चढ़ने पे, मान लीजिए कि छत पे चढ़ रही है, ज़्यादा लंबा लंबा स्टेप लेके तेज़ी से चढ़ रही है, तेज़ी से उतर रही है, उसके कारण भी ये जो छिद्र है वो टूट जाता है। इसके अलावा है टेम्पोन को योनि में घुसेड़ने से। अब दिमाग में आएगा कि ये टेम्पोन क्या है। ये टेम्पोन रुई का, ये जो टेम्पोन है एक रुई का गांठ होता है। जैसे पीरियड, पिछला दिन हम बताए थे पीरियड के बारे में, मासिक चक्र के बारे में। तो मासिक चक्र के दौरान क्या होता है कि आ, महिलाओं के योनि से आ, ब्लड निकलता है, ब्लीडिंग होता है, मरा हुआ खून निकलता है और जो अनिषेचित अंडाणु है वो भी बाहर निकलता है। अब देखिए ये जो टेम्पोन है ये रुई का होता है, इसमें एक धागा लगा होता है। तो फीमेल क्या करती है, इस रुई का जो गांठ होता है उसको वेजाइना के अंदर उंगली के सहारे से प्रवेश कर देती है। तो स्वाभाविक सी बात है कि इसके अंदर अगर हम किसको प्रवेश करें, इस रुई को, चूँकि रुई तो सूखा हुआ है, अब इसको प्रवेश करेंगे तो इसके कारण तो ये झिल्ली टूटेगा। आप सोचिए कि यहाँ पे कोई लकड़ी से इसको धक्का मारे तो टूटेगा ना। तो उसी ढंग से यहाँ पर क्या है कि ये रुई को अंदर जब घुसाती है तो इसके कारण क्या होता है, ये हाइमेन मेम्ब्रेन टूट जाता है। और वही होता है जी, ये कई टेम्पोन का काम क्या है, ये टेम्पोन क्या करता है कि जो ब्लीडिंग हो रहा है, जो रक्त बाहर निकल रहा है मासिक धर्म के दौरान, उसको सोखता है। और जब ये पूरा तरह से सोख लेता है तो फिर टेम्पोन को बाहर निकाल के फेंक दिया जाता है। ठीक है, तो साइकिल चलाने से, खेल कूद से, तेज़ी से सीढ़ी चढ़ने से, टेम्पोन को योनि के अंदर घुसेरने से, मतलब प्रवेश करने से, या इसको इंग्लिश में इंसर्शन कहा जाता है, से भी क्या होता है कि ये हाइमेन मेम्ब्रेन टूट जाती है। तो इसलिए मन में ऐसी गलतफहमी नहीं रहना चाहिए कि अगर किसी लड़की के अंदर ये हाइमेन मेम्ब्रेन नहीं है तो इसका मतलब वो लड़की का कौमार्य भंग हो चुका है, वो लड़की वर्जिन नहीं है, वो लड़की का किसी और के साथ पहले शारीरिक संबंध बन चुका है। ऐसा मन से गलतफहमी को हटा लेना चाहिए। तो इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है कि योनिच्छद के होने से या ना होने से कौमार्य कौमार्य मतलब वर्जिन, वर्जिन मतलब कि जो किसी भी व्यक्ति के साथ अभी शारीरिक संबंध नहीं बनाई है, पूरी तरह से आ, किसी के साथ वो सेक्स नहीं की है, उसको वर्जिन कहा जाता है, कौमार्य कहा जाता है। या यौन अनुभवों का वास्तविक सूचक नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि जो वो हाइमेन membrane नहीं है तो इसका मतलब है कि किसी के साथ वो सेक्सुअल रिलेशन पहले बना चुकी है, किसी के साथ वो शारीरिक संबंध बन चुका है। तो ये सब गलतफहमी मन से निकाल लेना चाहिए, क्योंकि ये तो बहुत पतली झिल्ली है, इतनी पतली झिल्ली है कि हल्का झटका लगने से भी टूट जाता है। तो इसलिए जो भी युवा लोग हैं वो आप लोग मन से ये गलतफहमी निकाल लें। और देखिए किसी किसी स्त्री में तो ऐसा भी अभी देखने को मिला है कि आ, सेक्स के बाद, शारीरिक संबंध बनाने के बाद भी हाइमेन membrane बचा रह जाता है। और अभी तो मॉडर्न जो मेडिकल टेक्निक है वो क्या करता है कि अब तो स्त्री के योनि में हाइमेन membrane आर्टिफिशियली भी लगा देता है, कृत्रिम तरीके से भी हाइमेन membrane को ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है। तो इसलिए ये वर्जिन होने का, कुमारी होने का ये कोई पहचान नहीं है, यही एक पहचान नहीं है VIRGINITY का। जहाँ किसी भी लड़की का शारीरिक संबंध बना है या नहीं बना है उसका जांच हम कर लें, हाइमेन membrane के आधार पे अगर है तो ये कोई इंडिकेशन नहीं है। इसलिए आप लोग अपने जो बाद में जो जीवन है उसमें इस तरह की गलतफहमी नहीं पालें, उसके कारण आपका जो व्यक्तिगत जीवन है या जो दाम्पत्य जीवन है वो प्रभावित होगा। इसलिए ये सब जो मन में गलतफहमी है उसको हटा लें। तो I hope आप लोग समझ चुके होंगे कि हाइमेन membrane क्या है। ठीक है, तो हाइमेन membrane क्या है, एक पतली झिल्ली है जो ओपनिंग का काम करता है योनि द्वार में। ठीक है, ठीक है दोस्तों, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेकर नोट कर लें, फिर भी दिक्कत हो तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखें। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you so much.